हेलो फ्रेंड्स, आज हम पाइथन में किसी लिस्ट में या एरे में जो भी नंबर्स है यानी एलिमेंट है वो कितना बार है उसको यानी रिपीटिंग कैरेक्टर जो है उनको ईच एलिमेंट का हमें प्रिंट करना है। तो इसमें आप सबसे सबसे पहले तो समझिए आप ये जीरो नंबर जीरो नंबर यानी स्टार्टिंग जो है जीरो पॉकेट में वो आपका वन है और लास्ट एट इंडेक्स में आपका सेवन है, सॉरी एट नहीं माइनस वन होगा यानी सेवन इंडेक्स में आपका सेवन है। तो हमें सबसे पहले तो काउंट करना है, तो फर्स्ट पॉकेट में वन है तो वन कितना बार है, तो वन हम अगर काउंट करते हैं तो वन यहाँ आप देख सकते हैं सिंगल वन बार है तो हम वन प्रिंट कर दिए। टू अगर काउंट करेंगे तो two one two three time है तो टू को हम थ्री टाइम दे दिए। एट अगर काउंट करेंगे तो एट सिंगल टाइम है तो एट सिंगल टाइम हो गया। फिर फोर काउंट करेंगे तो फोर मेरा क्या है, टू टाइम है, वन और ये टू टाइम तो टू हो गया, और सेवन वन टाइम है तो वन टाइम है। इसको हम प्रोग्रामिंग के थ्रू करेंगे। तो इसको आप करने के लिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, एक डिक्शनरी में मैपिंग कर लेंगे, यानी जो कैरेक्टर है उसको काउंट इंक्रीज कीजिए। अगर नहीं है कैरेक्टर डिक्शनरी में, अगर हम सिंपल अगर डिक्शनरी में हम क्या करेंगे सेव करेंगे, अगर डिक्शनरी में कैरेक्टर नहीं है तो then उसको ऐड कीजिए, अगर है तो उसका एक काउंट इंक्रीज कर दीजिए। अगर मान लीजिए हम डिक्शनरी में वन मेरा आ गया, डिक्शनरी में हम वन को स्टोर कर दिए, अब जब सर्च करेंगे तो वन अगर फाउंड किया तो वन का एलिमेंट काउंटिंग क्या हो जाएगा, वन प्लस वन यानी टू होगा। अगर नेक्स्ट टाइम आएगा तो फिर क्या होगा, one plus one equal to three हो जाएगा, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। सेम टू का जैसे अगर हम काउंट करते हैं तो टू को हम डिक्शनरी में स्टोर कर दिए, फिर वन को स्टोर कर दिए, टू मेरा है तो टू क्या होगा, फर्स्ट टाइम काउंटिंग वन होगा, फिर नेक्स्ट टाइम टू होगा, फिर थ्री हो जाएगा। एट मेरा नहीं है तो काउंटिंग वन होगा, अगर है तो फिर काउंटिंग टू होगा। तो इस लॉजिक पे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक लिस्ट बना लेते हैं। हम लिस्ट में हम एलिमेंट दे देते हैं one two eight two four two seven element दे दिए। इसके बाद हम काउंट एक डिक्शनरी ले लेते हैं जिसमें हम मैपिंग करेंगे। अब क्या करेंगे, हम सिंपल एक फॉर लूप लगाएंगे आई इन ए, जो लिस्ट है उसमें स्टार्टिंग टू लास्ट ये मूव करेगा और चेक करेगा जो एलिमेंट डिक्शनरी में, फिलहाल तो डिक्शनरी में मेरा ब्लैंक है, फर्स्ट टाइम हम वन ऐड करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे चेक करेंगे वन अगर है तो काउंटिंग बढ़ेगा, नहीं है तो then कुछ कोई चेंजिंग नहीं होगा, सिंपल। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, if I in count, count में आई का वैल्यू है, अगर है तो then क्या करो आप, काउंट I equal plus equal to one. यहाँ आप डिक्शनरी, अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है डिक्शनरी समझने में या काउंट आई किस लिए हुआ, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं पूरा डिक्शनरी का एक लिस्ट ऐड कर दूंगा, पूरा मेरा प्लेलिस्ट बना हुआ, वहाँ आप उसको समझिए तो इसको आपको समझने में आसानी होगी। काउंट आई यानी जो आई का वैल्यू मेरा काउंट में सेव है, यानी आई मेरा अगर वन है तो अगर काउंट में वन अगर है तो then one के वैल्यू को इंक्रीज करके वन का की और वैल्यू होता है, तो की अगर वन है तो then value equal to one increase हो जाएगा। क्लियर? अगर नहीं है तो उस कंडीशन में क्या करो, एल्स काउंट आई, अगर वैल्यू नहीं है तो उस कंडीशन में वन वहां पे स्टोर कर दो। क्लियर हो गया? सिंपल इसको लॉजिक से समझिए। मान लीजिए अगर मेरा जो डिक्शनरी है, डिक्शनरी में हम क्या किए हैं, डिक्शनरी हम काउंट दे दिए, काउंट। यहाँ पे क्या होगा, फर्स्ट टाइम मेरा वन आ गया, वन अगर नहीं है, वन जब हम काउंटिंग में आए तो वन मेरा अगर नहीं है तो then one equal to मेरा हो जाएगा वन इक्वल टू हो जाएगा वन। नेक्स्ट टाइम क्या हो जाएगा, टू आएगा, टू फर्स्ट टाइम जब काउंट होगा तो टू मेरा डिक्शनरी में तो क्या है, मेरा ब्लैंक था, फिर वन स्टोर हुआ, क्योंकि वन स्टोर हुआ है तो उस कंडीशन में अब क्या है, टू स्टोर होगा, तो टू स्टोर कर दिए तो टू इक्वल टू हो गया वन। नेक्स्ट टाइम मेरा लूप चलेगा और क्या होगा, एट इक्वल टू हो जाएगा वन। फिर नेक्स्ट टाइम लूप चलेगा तो टू मेरा फिर से आ गया है, चूंकि फिर से आ गया है और टू मेरा काउंट यानी डिक्शनरी में है तो then equal to हो जाएगा प्लस वन। फिर फोर आएगा तो फोर चूंकि मेरा काउंट जो डिक्शनरी हम बनाया है उसमें डिक्शनरी में नहीं है तो then four equal to हो जाएगा वन। फिर से टू आया है, चूंकि टू जब आएगा तो फिर क्या हो जाएगा प्लस वन। फोर आ रहा है तो प्लस वन, सेवन मेरा डिक्शनरी में नहीं है तो seven equal to one. Same इस लॉजिक पे ये पूरा काम करेगा। अब इसको हम सॉल्व कर रहे हैं। अब क्या करना है, हम इसको सिंपल डिक्शनरी को अगर आप प्रिंट करते हैं तो ये आपका पूरा प्रिंट हो जाएगा। सिंपल वन वन टाइम है, टू थ्री टाइम है, एट वन टाइम है, फोर वन टाइम है और सेवन वन टाइम है। फोर यहाँ हम इसको फोर को टू टाइम कर देते हैं, यहाँ नहीं, इसको हम दे देते हैं यहाँ। क्लियर? अब जब हम चेंज किए हैं तो यहाँ देखिए फोर टू टाइम हो गया। इसको और अच्छा से प्रिंट करने के लिए हम सिंपल एक फॉर लूप लगाते हैं, फॉर की कॉमा वैल्यू, वैल्यू की और वैल्यू को प्रिंट करेंगे। अगर डिक्शनरी में आपको प्रॉब्लम है, मैं बार बार कर रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं स्टार्टिंग से लास्ट तक डिक्शनरी का पूरा वीडियो बना हुआ है, वहाँ देखिए, इससे आपको डिक्शनरी समझ में आएगा, तब इस तरह का प्रोग्राम आपका आसानी से समझ में आएगा। In count dot item method का यूज करेंगे हम, अब प्रिंट करना हमें, तो प्रिंट कर देते हैं, प्रिंट प्रिंट क्या प्रिंट करो आप, की कॉमा स्पेस लगाओ या इक्वल टू दे दो कॉमा वैल्यू। नीचे वाला प्रिंट को हम हटा देते हैं। अब देखिए ये आपका वन प्रिंट है, टू वन वन टाइम है, टू थ्री टाइम है, एट वन टाइम है, फोर वन टू टाइम है, सेवन वन टाइम है। यहाँ पे आप जैसे ही इंक्रीज कीजिएगा, मान लीजिए हम यहाँ कर देते हैं एट को वन टाइम और कर देते हैं, तो देन एट का वैल्यू आपका इंक्रीज होके टू हो गया। क्लियर। इसको और अच्छा से करने के लिए हम सिंपल यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं पहले ए को, तो आपका लिस्ट भी शो करेगा। और यहाँ हम मैसेज दे सकते हैं ऊपर में print frequency of each elements are. अब देखिए आपका जो मेरा लिस्ट प्रिंट हो गया, उसमें जो फ्रीक्वेंसी है वन वन टाइम है, टू टू टाइम है, एट टू टाइम है, सॉरी टू थ्री टाइम है, फोर टू टाइम है, वन सेवन मेरा वन टाइम है। तो इस तरह हम आसानी से ईच एलिमेंट का फ्रीक्वेंसी काउंट कर सकते हैं लिस्ट में पाइथन में। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट कीजिए। अगर आप किसी प्रोग्राम में हेल्प चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में Facebook Instagram का लिंक है, इसके अलावा आप Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं।